आज देख रहे हैं जब हम भारत के पुरु वर्फन मौला और रांडर युगराज सिंग की बात करते हैं तो जो सबसे पहला दृष्ष्य हमारे सामने आता है वह उनके द्वारा 2007 के 2020 कप में डर्बंग के मैदान पर इंग्लेंड के तेज गंगबाद इस्ट्वर्ट ब्रॉड के एक ओवर में च्छ गेंद पर लगाए गए जबकि उसी मैच में उनके द्वारा बनाया गया एक और विस्व रिकॉर्ट मात्र 12 गेंदों में 50 रन तेरा वर्स बाद भी विस्व के खिलाड़ी ही ऐसे हैं जो उनके इन दोनों रिकॉर्डों को तोर सकते हैं यूविन एक ऑनलाइन लाइब चार्ट में माना कि टीम के धुरंदर सलामी बलेबाच की अल्रागुल एबं तुफानी ऑल्राउंडर हार्दिक पंडिया वो दो खिलाड़ी हैं जो उनका फास् 34 गेंद में 91 रंग की पाड़ी का उधारण भी दिया और उन्होंने इसे अपनी देखी हुई IPL की सबसी बेस्ट पाड़ियों में से एक बताया हैं आपको बता दू कि यूराज ने पांडिया की जिस पाड़ी का जिक्र किया है वो 28 अपरेल 2019 को इडन गाडन में हार्दिक ने खेली थी हालांकि उनकी इस ताबरतोर 34 गेंदों में क्यानवेरन बनाने के बावजूद मुंबई 34 रंग से वह मुकावला हार दी यूवी ने हार्दी को 2023 बिसुकब जिताने वाला खाजाना बताया उनके हिसाब से पांडिया में एक जबरदस्क टैलेंट है लेकिन कि इसी को उनके दिमाग पर कारे करने की जरूरत है उन्होंने कहा कि यदि कोई हार्दी को संयम रखना सिखाने का कारे करेगा तो वह टीम के लिए 2023 बिसुकब जिताने के लिए बहुत बड़ा खाजाना साबित हो सकते हैं यूवराज ने यहां एक और उदारन दिया हिए उन पारी में नहीं बदल सकें जिसका खमियाजर टीम को भुगत ना पड़े खिलाडियों के मनोश्तिती को बैतर करने के लिए यूगा चाहते हैं कि टीम से एक मनोश्यानिक यानि मेंटल कंडिशनिक को जोड़ा जाए ताकि जो नए यूगा खिलारी टीम में आ रहे हैं उन् संसार टेलेंट का भंडार मांती है पर अभी तक उनका करियर अपडाउं से ही जूज रहा है उनके जैसे टेलेंट के खिलाडियों के लिए एक मेंटल कोच होना अधिक जरूरत महसूस कराता है यूगराज में कहा है कि राहूल और हार्दिक उनके रिकॉर्ड को तोर सकते ह आपको क्या लगता है इन दोनों में से यूगराज 6 शक्को और सबसे तेज अर्शतक बनाने के रिकॉर्ड को कौन तोर सकता है कमेंट करके अपनी राय जरूर रखें आप देख रहे हैं चब देखर कर प्लिक्ट के जूरी जनकारी और अफडेट के लिए हमारी चैनल में स सब्सक्राइब जरूर करें साथ इस बेल आइकन की घंटी दबाना न भूलें धन्यवाद